दोस्तों नमस्कार, आज आपको बताते हैं बाल ब्रह्मचारी हनुमान जी के विवाह के बारे में। पाराशर संहिता के अनुसार हनुमान जी विवाहित हैं। उनका विवाह सूर्यदेव की पुत्री सुरवचला से हुआ है। हनुमान जी ने सूर्यदेव से नौ दिव्य विद्याएं प्राप्त करने के लिए उन्हें अपना गुरु बनाया था। इन विद्याओं का दिव्य ज्ञान हनुमान जी प्राप्त करना चाहते थे। सूर्यदेव ने पांच विद्याओं का ज्ञान हनुमान जी को दे दिया था, लेकिन शेष चार विद्याएं केवल उन्हीं को दी जा सकती थी जो विवाहित हों। पहले हनुमान जी सूर्यदेव के कहने पर विवाह के लिए राजी नहीं हुए, लेकिन शेष चार विद्याओं के ज्ञान को प्राप्त करने के लिए आखिर हनुमान जी ने विवाह के लिए हाँ कर दी। हनुमान जी के लिए विवाह योग कन्या की खोज सूर्यदेव की पुत्री सुरवचला पर समाप्त हुई। सुरवचला परम तपस्वी और तेजस्वी थी। उसका तेज सूर्यदेव के अनुसार हनुमान जी ही सहन कर सकते थे। सूर्यदेव ने हनुमान जी को बताया कि सुरवचला से विवाह के बाद वे शेष चार विद्याओं का ज्ञान प्राप्त कर सकते थे और बाल ब्रह्मचारी भी बने रह सकते थे, क्योंकि विवाह के तुरंत बाद सुरवचला पुनः तपस्या में लीन हो जाएगी। विवाह के बाद सुरवचला तपस्या में लीन हो गई। हनुमान जी ने शेष चार विद्याओं का ज्ञान भी प्राप्त कर लिया और विवाह के बाद भी हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी बने रहे। भारत के कुछ हिस्सों में खासकर तेलंगाना में हनुमान जी को विवाहित माना जाता है। हनुमान जी और उनकी पत्नी सुरवचला का मंदिर तेलंगाना के खम्माम जिले में स्थित है। यह मंदिर काफी प्राचीन है। इस मंदिर में हनुमान जी और उनकी पत्नी सुरवचला की प्रतिमा विराजमान है। एक मान्यता के अनुसार जो भी इनके दर्शन करता है उनका वैवाहिक जीवन मंगलमय बीतता है। खम्माम जिला हैदराबाद से लगभग दो सौ किलोमीटर दूरी की दूरी पर स्थित है। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी? आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी दबाएं। आप अपने अपने कमेंट हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर भेज सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।